Hello student, today I am going to explain you the remaining part of human reproduction. Oogenesis, the formation of ovum in ovary from the cell of germinal epithelium in ovary is called oogenesis. जो ओवेरी के अंदर जर्मिनल एपिथेलियम की सेल्स होती है वो जब डिवाइड होती है तो उसके द्वारा ओवम का फॉर्मेशन होता है, तो इस प्रोसेस को ऊजेनेसिस कहते हैं। ऊजेनेसिस की जो प्रोसेस होती है तीन फेजेस में कंप्लीट होती है। पहली फेज होती है मल्टीप्लिकेशन फेज। इसके अंदर प्रीमोर्डियल जो जर्म सेल्स होती है वो डिवाइड होती है, उनके अंदर जो डिवीजन होगा वो माइटोसिस होगा और डिवीजन होने के बाद जो सेल बनेगी उसको ऊगोनिया कहेंगे। Oogonia divided repeatedly mitotic division. ये जो ऊगोनिया होते हैं कंटिन्यूसली इसमें माइटोटिक डिवीजन होता है और क्लस्टर बना लेती है सेल्स का, जिसको सेल का गुच्छा है क्लस्टर कहते हैं। अब ये जो क्लस्टर बनता है वो किसका, ऊगोनिया का बनता है। ये जो पूरा क्लस्टर्ड होता है, गुच्छा होता है, इसको ओविगेरस कॉर्ड कहते हैं। ये जो ओविगेरस कॉर्ड होती है उसके अंदर जो ऊगोनिया होते हैं, ये ऊगोनिया जब इनमें डिवीजन की कैपेसिटी खत्म हो जाती है, इस डिवीजन होना इसमें बंद हो जाता है, तो इन ऊगोनिया को क्या कहा जाएगा, अब ऊसाइट्स कहेंगे। In each cluster of oocyte, अब जो एक क्लस्टर बना है, एक गुच्छा बना है, उसके अंदर का जो ऊसाइट होता है, तो एक गुच्छे के अंदर एक ऊसाइट ही एंटर करेगा ग्रोथ फेज के अंदर। तो जो ग्रोथ फेज के अंदर ऊसाइट एंटर करेगा उसको प्राइमरी ऊसाइट कहेंगे। Remaining oocyte form follicle cells, मतलब ओविगेरस कार्ड के अंदर जितने ऊगोनिया थे उनमें से केवल एक ऊगोनिया कहाँ एंटर करेगा, ग्रोथ फेज के अंदर। तो जो ग्रोथ फेज के अंदर एंटर करेगा उसको ऊसाइट कहेंगे और बाकी के जो ऊगोनिया हैं वो क्या फॉर्म करेंगे, फॉलिकल सेल्स फॉर्म करेंगे। ये फॉलिकल सेल्स जो डेवलपिंग ओवम होगा उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा। सेकेंड फेज आती growth phase. Growth phase of primary oocyte is very long. Primary oocyte की जो ग्रोथ फेज होती है वो बहुत बड़ी होती है। In in women all oocyte are present at the time of birth. जब किसी गर्ल चाइल्ड का बर्थ होता है तो उस समय जो ऊसाइट्स होते हैं उसकी ओवरी के अंदर प्रेजेंट होते हैं, बट उनमें ग्रोथ नहीं होती। कब तक नहीं होती ग्रोथ? जब तक कि उसमें प्यूबर्टी स्टार्ट नहीं होती है, प्यूबर्टी वाला एज नहीं आता है, तब तक उन ऊसाइट्स के अंदर कोई ग्रोथ नहीं होती है। इसके अलावा इस ग्रोथ फेज के अंदर बहुत सारे चेंजेस आपको दिखाई देंगे, तो वो चेंजेस क्या होते हैं? In oocyte increase in the size. In growth phase, growth phase के अंदर क्या होता है कि जो ऊसाइट्स होते हैं वो अपना साइज इंक्रीज करते हैं, और कितना इंक्रीज करते हैं, सेवन टाइम अपना साइज को बढ़ा लेते हैं। जितने बड़े होते हैं उससे सेवन टाइम में अपने आप साइज को बढ़ा लेते हैं। साइज इंक्रीज होता है, क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर रिजर्व फूड जो होते हैं, प्रोटीन और फैट जो होते हैं, वो डिपॉजिट होने लगते हैं, एक्यूमुलेट होने लगते हैं। तो वो जो प्रोटीन और फैट्स होते हैं ये किस फॉर्म में रिजर्व होने लगते हैं? यॉक के फॉर्म में रिजर्व होने लगते हैं। तो ऊसाइट्स के अंदर योक की क्वांटिटी बढ़ने के कारण उस ऊसाइट का साइज जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है। इंक्रीज साइज इंक्रीज होने के बाद इसमें दो पोल फॉर्म होते हैं। ऊपर की तरफ एक में ऊपर की तरफ जो पोल बनेगा उसको क्या कहेंगे? एनिमल पोल, तथा नीचे की तरफ जो पोल बनेगा उसको वेजिटेटिव पोल कहेंगे। Increases amount of endoplasmic reticulum, activity of Golgi bodies. तो जो ऊसाइट बने उसके अंदर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की जो एक्टिविटी है वो भी इंक्रीज हो जाएगी, साथ में गोल्गी बॉडी जो होंगे उनकी एक्टिविटी भी इंक्रीज हो जाएगी। इसके अलावा उसके अंदर योग का फॉर्मेशन होगा, तो योग के फॉर्मेशन की प्रोसेस को विटिलोजेनेसिस कहते हैं। इसके बाद इसमें न्यूक्लियस का जो साइज है वो भी इंक्रीज होगा। इसके बाद आता है multiplication of gene without mitosis is known as gene amplification या रिडंडेंसी। तो इसके अंदर क्या होगा कि माइटोसिस जो डिवीजन नहीं हो रहा है फिर भी इसमें जीन्स का जो मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो इस प्रोसेस को जीन एम्प्लीफिकेशन कहेंगे। नेक्स्ट वन स्टेज आती है maturation division phase. In this stage the primary oocytes, अब जो प्राइमरी oocytes बनाए मतलब जो oocyte था वो साइज को गेन करके कन्वर्ट हो जाता है। जब साइज को गेन करता है तो उसको प्राइमरी oocyte कहते हैं। अब ये प्राइमरी oocyte कहाँ एंटर होगा? मैच्योरेशन डिवीजन में। अब मैच्योरेशन डिवीजन के अंदर मियोसिस फर्स्ट भी होगा और मियोसिस सेकंड भी होगा। जो फर्स्ट मैच्योरेशन डिवीजन होगा उसके अंदर दो हेप्लाइड सेल्स बनेगी, जो हेप्लाइड सेल्स बनेगी उसको एन से डिनोट करेंगे। ये जो डिवीजन होता है अनइक्वल होता है, जिससे एक बड़ी लार्ज सेल्स बनती है जिसको सेकेंडरी oocyte कहते हैं और एक छोटी सेल्स बनती है जिसको फर्स्ट पोलर बॉडी कहते हैं। अब जो सेकेंडरी oocytes होता है इसके अंदर सेकेंडरी मैच्योरेशन डिवीजन होता है जो कि एक्चुअल में माइटोटिक डिवीजन होगा, जो भी अनइक्वल फॉर्म में होगा, जिससे एक बड़ी सेल बनेगी जिसको एक कहेंगे और दूसरी जो छोटी सेल बनेगी दो, उनको सेकेंड पोलर बॉडी कहेंगे। First polar body form third polar body. अब जो फर्स्ट पोलर बॉडी बनी थी उन्हीं के द्वारा थर्ड पोलर बॉडी का फॉर्मेशन होगा। इस तरह से फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पोलर बॉडी जो होती है इनका एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, जो डेवलपिंग ओवम होता है उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करती है तीनों polar bodies. You can see in this diagram the phases of oogenesis. तो पहले डायग्राम में आप देखेंगे प्राइमरी जर्म सेल्स, जो ओवेरी के अंदर जो जर्मिनल एपिथेलियम की जो सेल होती है उसको क्या कहेंगे? प्राइमरी जर्म सेल्स या प्रीमोर्डियल सेल्स। तो इसके अंदर माइटोटिक डिवीजन होता है, जिससे एक सेल से दो सेल्स बनती, दो सेल से कितनी सेल बन गई? चार सेल बन गई। अब ये जो सेल बनी है क्या बना लिया इनने? क्लस्टर बना लिया, गुच्छा बना लिया, जिसको ओविगेरस कॉर्ड कहते हैं। अब इस ओविगेरस कॉर्ड पूरा बना है, इसमें केवल एक सेल एंटर होगी किसमें? ग्रोथ फेज में। तो ये वाली सेल एंटर हो गई ग्रोथ फेज में। अब यहाँ पर ओविगेरस कॉर्ड में एक सेल देखेंगे, इसका साइज छोटा है, लेकिन जो सेल क्या करेगी, फूड को गेन करके साइज में क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। जब ये साइज में बड़ी हो जाएगी तो इसको प्राइमरी oocyte कहेंगे और इस फेज को क्या कहेंगे, ग्रोथ फेज कहेंगे।
अब ग्रोथ फेज कंप्लीट हो जाने के बाद ये मैच्योरेशन फेज में कंप्लीट एंटर करेगी। जब मैच्योरेशन फेज में एंटर करेगी तो इसके अंदर दो डिवीजन होगा, एक होगा मियोसिस फर्स्ट। तो जब मियोसिस फर्स्ट डिवीजन होगा तो ये क्या होगा, अनइक्वल होगा। इससे एक बड़ी सेल बनेगी और दूसरी छोटी सेल बनेगी। जो बड़ी सेल बनेगी उसको सेकेंडरी ओसाइट कहेंगे और जो छोटी सेल बनेगी उसको फर्स्ट पोलर बॉडी कहेंगे। उसके बाद जो सेकेंडरी ओसाइट होता है इसके अंदर कौन सा डिवीजन होगा, मियोसिस सेकेंड डिवीजन होगा। अब मियोसिस सेकेंड जो डिवीजन होता है ये भी अनइक्वल होता है। इससे एक जो बड़ी सेल बनेगी उसको क्या कहेंगे, एग या ओवम, और दूसरी जो छोटी सेल बनेगी उसको सेकेंड पोलर बॉडी कहेंगे। उसी तरह जो फर्स्ट पोलर बॉडी ये भी डिवाइड होकर क्या बनाएगी, थर्ड पोलर बॉडी। तो कितनी पोलर बॉडी बन गई, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड। ये तीनों पोलर बॉडी क्या करती है, नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी। किसको नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी, इस एक को नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी, क्योंकि इसकी ग्रोथ हो रही है। तो ग्रोथ के लिए जो फूड मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, पोलर बॉडी से मिलेगा। और जो लास्ट में बनेगी बड़ी लार्ज सेल उसको क्या कहेंगे, एग या ओवम कहेंगे। Next one topic is structure of egg. Female gamete ovum is larger from the male gamete sperm. जो फीमेल गैमेट होता है, ओवम जो होता है, उसका साइज मेल गैमेट स्पर्म के कंपैरिजन में बड़ा होता है और ये फॉलोइंग पार्ट से मिलकर बना होता है। तो सबसे पहले इसमें लेयर होती है, वो प्लाज्मा लेमा होती है, जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। जो एग होता है उसके चारों तरफ जो मेम्ब्रेन होती है उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं या प्लाज्मा लेमा कहते हैं, जो कि लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। इस प्लाज्मा लेमा के ऊपर की तरफ एक और मेम्ब्रेन होती है जिसको प्राइमरी मेम्ब्रेन कहते हैं, और इन एनिमल्स के अंदर जो देखा जाता है इसको जोना पेल्यूसिडा कहते हैं, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर सिचुएटेड होती है। प्राइमरी मेम्ब्रेन के ऊपर एक और मेम्ब्रेन होती है जिसको सेकेंडरी मेम्ब्रेन कहते हैं। तो इन ह्यूमन बींग्स के अंदर देखा जाए तो जोना पेल्यूसिडा के ऊपर जो एक और मेम्ब्रेन होती है उसको क्या कहेंगे, कोरोना रेडिएटा कहेंगे। ये जो कोरोना रेडिएटा होती है जो ओविडक्ट की वॉल होती है उसके द्वारा सिक्रीटेड होती है। You can see in this diagram the structure of ovum. तो ओवम जो है एक सेल है, तो सेल के अंदर क्या होगा, साइटोप्लाज्मा होगा और बीच में क्या होगा, इसमें न्यूक्लियस होगा। इसके चारों तरफ अगर देखेंगे तो इसमें क्या होगी, एक लेयर होगी जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहेंगे, प्लाज्मा लेमा कहेंगे। तो ये वाला स्ट्रक्चर कौन सा हो गया, प्लाज्मा लेमा। और साइटोप्लाज्म जो होता है इसको क्या कहते हैं, यहाँ पर ऊप्लाज्म कहते हैं। अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के चारों तरफ एक और मेम्ब्रेन होगी जिसको क्या कहेंगे, जोना पेल्यूसिडा। तो ये जो बाहर मेम्ब्रेन बनी जोना पेल्यूसिडा बनी, और इस जोना पेल्यूसिडा के बाहर की तरफ एक और मेम्ब्रेन होगी। ये जो सेल्स आपको दिखाई दे रही है तो ये जो उसका एक लेयर बन रहा है, तो ये जो लेयर बन रही है ये कहाँ से सिक्रीट होगी, ये सेल्स कहाँ सिक्रीट होगी, ओविडक्ट की जो वॉल होती है उसके द्वारा सिक्रीट होती है। तो ये सेल्स अरेंज हो जाती है जोना पेल्यूसिडा की तरफ, और जोना पेल्यूसिडा की तरफ ये सेल्स जब अरेंज हो जाती है तो इससे एक लेयर बनती है, इस लेयर को कोरोना रेडिएटा कहते हैं। और ये जो सेल्स होती है इनको फॉलिकल सेल्स कहते हैं, जो कि इसका सिक्रीशन कहाँ होता है, ओविडक्ट की वॉल के द्वारा। तो वो एक मैच्योर, मैच्योर ओम जो होता है उसके अंदर क्या-क्या स्ट्रक्चर होते हैं, एक सेल है तो सेल्स के अंदर एक साइटोप्लाज्मा होगा और न्यूक्लियस होगा। न्यूक्लियस के चारों तरफ जो साइटोप्लाज्मा होगा उसको ऊप्लाज्मा कहेंगे, और सेल के चारों तरफ जो मेम्ब्रेन होगी उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन या प्लाज्मा लेमा कहेंगे। उसके चारों तरफ एक और मेम्ब्रेन होती है, इसको जोना पेल्यूसिडा कहते हैं। उसके चारों तरफ फॉलिकल सेल्स की जो बनी एक लेयर होती है जिसको कोरोना रेडिएटा कहते हैं।